अज हम रिव्यू करने बाले हैं इसी ऐसूस X507 लेफटप की और बहुत सारे टेस्ट हम इसी वीडियो में करने बाले है ये लेफटप बहुत सारे वेरियंट्स में आ जाते हैं तो कौन सबल आपके लिए सही रहेगा वो जाने भीना भीलकूल मत लिजे इस लेफटप को तो लेट्स केट स्टाड़ेट ये लेफटप बहुत स्टाइलिस्ट लोक के साथ आ जाती है जो आपको बहुत ही पसंद आएगा इसका जो प्रोसेसर है वो है क्वाट कोर पेंटियम N5000 जो 30,000 के आसपास है इसके राइट साइड में आपको मिल जाएगा एक USB और एक Type-C USB पोर्ट इसके लेफ साइड फिर आपको मिल जाएगा एक headphone jack एक HDMI पोर्ट, एक SD card slot, दो USB jack और एक charging port ये एक metal design के साथ आजए थी है जो आपको देखने को लगएगा कि ये metal का बना हुआ है लेकिन ये plastic का बना हुआ है इसके साथी साथ आपको एक fingerprint scanner भी मिल जाता है जो बाकी laptop में आपको नई देखने को मिलेगा और एक premium keyboard भी आपको इसके साथ मिल जाता है जो बहुत स्मूथने से काम करता है पीछे के तरफ आपको कुछ इस तरह का आसूस की banding देखने को मिल जाएगा ये laptop आजाता है Windows 10 के साथ तो अब हम आपको दिखा देते हैं ये किस तरह से काम करती है क्या है इसका performance, क्या है इसका benchmark सारी डिटेल्स और टेस्टिंग इस वीडियो में आपको दे दूँगा जैसे कि आप देख रहे हैं मैं इसे यूज कर रहा हूँ और ये बहुत ही स्मूथली काम कर रहा है मुझे कोई भी दिक्यत नहीं हुआ है इस laptop को around two months मैंने use कर लिया है और अभी भी ये ठीक ठाक ही काम कर रहा है इसका mouse pad जो है वो बहुत smoothly काम कर रहा है और बहुत ही sensitive है अगर आप जामना चाहते in the box आपको क्या-क्या मिलता है तो वो भी एक quick unboxing हम देख लेते है कुछ इस तरह से आपको ये box देखने को मिलेगा जिसमें आपको laptop मिलेगा और एक charger और कुछ quick guidelines भी आपको मिल जाएगा जैसी कि आप देख सेते हैं कि इसके monitor बहुत ही पतला है मैंने notice किया कि इसके display अगर आप side से देखे तो आपको थोड़ा सा negative view देखने को मिलेगा अगर आप बिल्कुल सामने से देखते हैं तो आपको problem नहीं होगा अब मैं आपको sound quality sample देता हूँ जो record हुआ है मेरे camera से तो आपको original feeling नहीं मिलेगे लेकिन बता देता हूँ इसका quality बहुत ही अच्छा है इसमें आपको intel integrated 520 graphics card आपको मिल जाता है जो आपको अच्छे से gaming भी करवा देता है मैंने इसे sleeping dog game को test करके देखा full resolution में और इसमें कोई frame drop देखने को नहीं मिला ये laptop बहुत ही smoothly performance दे रहा था और एक बड़िया चीज जो इसमें लगी हुए है इसका charger इसका कोई external adapter नहीं है charger में direct एक mobile phone charger की तरह है ये आपको login करना पड़ेगा और इससे charge करने पड़ेगा ये laptop force charging के साथ आता है तो ये मुझे बहुत ही अच्छा लगा इसमें 60 मिनिट में 70% से ज़्यादा charge देखने को मिल जाता है और इसके battery के बारे में बात करें तो वो भी बहुत ही अच्छा है अगर आप online पे काम करेंगे तो 4 गंटे के आसपस आपको battery backup मिल जाएगा अगर आप offline पे काम करेंगे low brightness के साथ तो आपको 7-8 गंटे का backup मिल जाएगा अगर आप 20,000 के आसपस laptop ढून रहे हैं तो ये laptop आपके लिए अच्छा हो सकता है Asus X507 में और भी काफी सारी variants आपको available मिल जाएगा इसे एक है Intel Celeron N4000 जिसका performance बहुत ही कम है और जिसका मैंने अभी review दिखाया है वो है Pentium Quad Core का N5000 जिसका performance बहुत ही जादा अच्छा है तो इस वीडियो का अच्छी लगे तो like कीजिए नए है तो subscribe कीजिए और इसी तरह काफी सारे interesting videos मेरे चैनल पर है तो जाकर check कर लिजिए